Friends, women and health, they are very closely connected. क्योंकि अगर घर में कोई बीमार होता है तभी भी हम ही उनका ख्याल रखते हैं। घर में किसी के लिए अच्छा खाना बनाना है, दवाइयाँ खरीदना है, वो सब काम हम ही करते हैं और बच्चों का पूरा ख्याल ज़्यादातर मम्मीज़ ही रखती है। तो जब हम ही कॉन्शियस हो जाएंगे, जब हम शॉपिंग करने जाएंगे तब कॉन्शियस रहेंगे कि छोटा बच्चा है तो उसके पसंद का क्या खाना है और मैं कैसे खरीदी कर रही हूँ। अगर बच्चे को चिप्स पसंद है तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि रोस्टेड चिप्स मिलती है, वो खरीद सकते हैं। ऐसे भी चिप्स खरीद सकते हैं जिसमें पोटैटोज़ के साथ स्किन भी होती है। अगर बच्चे को कुकीज़ या केक्स पसंद है तो उसमें भी हेल्दियर ऑप्शंस चूज़ कर सकते हैं। फिर समझ सकते हैं कि बच्चे को कौन सा फल पसंद है, वो पसंद कर सकते हैं। अगर घर में किसी को कोलेस्ट्रॉल है, किसी को डायबिटीज़ है, तो आप जो भी शॉपिंग करेंगे तभी भी आपके माइंड के बैकग्राउंड में ये रखना है कि उनको डायबिटीज़ है और वो क्या खा सकते हैं, क्या नहीं खा सकते हैं, उनके लिए क्या हेल्दियर ऑप्शंस है। अभी आ, हर चीज़ के लिए हेल्दियर ऑप्शंस सुपरमार्केट में मिल जाते हैं। अगर किसी को डायबिटीज़ है और उनको बहुत दिनों के बाद आइसक्रीम खाने को मन कर गया, तो आप सोचिए और ढूंढिए कि आप कैसे ऐसा आइसक्रीम पसंद कर सकते हैं जो लो फैट हो और शुगर फ्री हो। शायद आपको अच्छा ऑप्शन मिल जाएगा और आप खरीद सकते हैं। वैसे ही जब आप घर जाएंगे और कोई चीज़ बना रहे हैं और वही डायबिटिक पेशेंट को वो खाने को मन करेगा, तो शुगर डालने से पहले वो स्वीट डिश आप उनके लिए निकाल सकते हैं और डॉक्टर ने जो भी परमिटेड आर्टिफिशियल स्वीटनर लेने के लिए बोला है वो बाद में आप उसे ऐड कर सकते हैं और पूरे फैमिलीज़ के लिए आप नॉर्मल स्वीट्स बना सकते हैं। इसमें थोड़ी सी तकलीफ़ लेनी पड़ती है, थोड़ा याद रखना पड़ता है, मगर जब घर में किसी को बीमारी है और हम ही ख्याल नहीं रखेंगे और उन्हें कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो जाएंगे, अस्पताल में एडमिशन करना पड़ेगा और उनके जीवन में कुछ और बड़ी सी बीमारी आ जाएगी, so we will feel very miserable, we will feel very bad.